नमस्कार मैं हूत्तम पांडे और आप देख रहे हैं A.E.Z. नियूज अब लेटिन बातुन जानव तक हाँ जाते हो यह सबा है कभी खाना मिलता कभी तो भी नहीं मिलता है तस्वीरे आप देख रहे हैं 12 बंकी जनपत के विकास खंड पूरे डराई के तिरबेदी प्रुवा के प्रात्मिक बिद्याले की जहां पर सिख्षा विवाग बच्चों के भविस के साथ किलवार कर रहा है और तो और यहां के बच्चों का कहना है कि माध्यान भोजन भी कभी कभार मिलता है और सौंच के लिए तो बच्चे बाहर ही जाते हैं बिद्याले के अंदर की बात करें तो सोचाले ब्यवस्था पूरी तरह से दोस्त है पानी पीने की कोई ब्यवस्था नहीं है जो सरकारी हैंट पंप लगा है वो भी गंदगी का अंबार फैला हुआ है कमरे में सिमेंट और कमोड रखा गया है सरकारी सिक्चा का इस्तर कैसा है ये सभी जानते हैं लेकिन बिद्याले की हालत देखर ऐसा लगता है कि यहां पर कभी भी आला अधिकारी आते ही नहीं है अब आपको हम सुचारू रूप से सुरू से तस्वीरे दिखाते हैं जहांपर सबसे पहले तस्वीर हम गेट की दिखा रहे हैं जहांपर बाउंडरी का गेट भी टूटा हुआ है यहां से कोई इसली आ जा सकता है और जमीन आप देख सकते हैं जहांपर सफाई ब्योस्था तो बिर्कुल शून्य है यहांपर पानी का जो भी सिस्टम है और पू जहांपर जा नहीं सकता गंदगी से लेकर के घास फूज तक लंबी लंबी उगी हुई है यहां के दर्वाजों को तू देखकर लगता है कि यहांपर कोई बिल्कुल आता ही नहीं है यह पानी की ब्यवस्था की तस्वीरे हैं जहांपर टोटियां तो दूर दूर तक नज जर नहीं आ रही आखिर बच्चे इसमें पानी कैसे पीते होंगे यह रसोई घर की तस्वीरे हैं जहांपर ताला लटता हुआ मिला खैर एस समय के बाद की बनाई गई तस्वीरे हैं जहाँ पर मिड़े मील योजना सापताही का हर तालिका भी बनी हुई है और समर्ग सिक्षा के अंतरगर्थ कितना खर्च किया जा रहा है इसकी भी रूप रेखा तयार की गई है लेकिन वहाँ पूरी तरह से सुनने दिख रहा है इसको अपडेट नहीं किया गया है ये देख साले प्रमंधन समिति की तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं जो की बाकाइदा बोल्ट पर निका हुआ है इस तरह से सरकारी धनका सिक्षा पर दुर्ब्यों किया जा रहा है परंतु सरकारी बेवस्ता सुधरने का नाम नहीं ले रही है जा नाम है आपका कहां पढ़त आप दस दिन नहीं मिलता है और कभी कभी मिलता है अच्छाले टूटा पड़ा है कहां जाते हो लेटिन बातुन जानवता कहां जाते हो यह सबाहर रोज रोज नहीं मिलता कैसे कम मिलता है अच्छी बट्टी खराब होजा तो नहीं मिलता है अच्छी कभ़ गया तो नहीं म सबस्क्राइब करें और सबसे पहले खबर पाएं